हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे MKR kitchen में। आज MKR kitchen में हम बनाने वाले हैं केक, क्योंकि स्वतंत्रता दिवस के खुशी में मैं केक बना रही हूँ और मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। क्योंकि दोस्तों बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी। तो अब हम अंडा लेंगे चार। मैं यहाँ पर दो कप मैदा का बना रही हूँ, तो उसी हिसाब से सारे सामग्री को मैं ऐड कर रही कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम अंडा जो है उसे हम अच्छी तरह से विस्कर के सहायता से फेंट लेंगे अच्छी तरह, एक भी लम्स ना रहे, क्रीमी स्ट्रक्चर आने तक हमें फेंटना है अच्छी तरह। अगर आपके पास ब्लेंडर हो तो उससे भी आप कर सकते हो। अब हम डाल देंगे इसमें रिफाइंड ऑयल, आधा कप यहाँ पर मैंने डाला है। अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी को हमने ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लिया है। दो कप हम डाल देंगे चीनी, या फिर आप मीठा कम खाना चाहते हैं तो कम भी कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिलाना है, लम्स ना रहे। अब हम डाल देंगे वनीला एसेंस। वनीला एसेंस से क्या होता है कि जो अंडा जो हम डालते हैं उसका जो स्मेल है वो नहीं आएगा, बहुत अच्छा खुशबू आता है इससे। अब मिला लेंगे अच्छी तरह से सारी चीज़ों को। अब हम छलनी रखेंगे और मैदा को हम छान लेंगे। तो मैं, मैं यहाँ पर दो कप मैदा लूँगी। अच्छी तरह छानेंगे मैदा को। अब हम डाल देंगे टू टीस्पून बेकिंग पाउडर, क्योंकि दो कप मैदा है इसीलिए हमें दो चम्मच बेकिंग पाउडर डालना है। और बेकिंग सोडा जो है हमें डालना है आधा, आधी चम्मच से कम डालेंगे थोड़ा सा। अब हम क्या करेंगे, आस्ते आस्ते घुमाएंगे, तेज़ी से ना घुमाएं।
कटिंग और फोल्ड के मेथड से हमें आस्ते आस्ते विस, विस्कर को चलाना है। अब हम थोड़ा सा दूध डालेंगे, आधा कप। ये गर्म दूध नहीं है, दूध गर्म होने के बाद मैंने ठंडा कर लिया था। थोड़ा डालेंगे, इसके बाद अगर ज़रूरत लगेगी तो डालेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने चार अंडा लिया था ना, इसीलिए दूध थोड़ा सा कम लग लग रहा है। अगर आप अंडा नहीं डाल सक, डालेंगे तो आप दही से, अंडा की जगह आप दही को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम मिला देंगे अच्छी तरह। अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी में दो हिस्सों में निकाल लेंगे बैटर को, क्योंकि हमें इसमें कलर ऐड करना है। एक में हम डालेंगे ऑरेंज फूड कलर और एक में हम डालेंगे ग्रीन फूड कलर। दोनों को अच्छी तरह से मिला लेंगे, एक ही डायरेक्शन में हमें मिलाना है। इसमें मैंने थोड़ा सा रेड फूड कलर भी ऐड किया है, तो इसके ऐड करने के बाद ऑरेंज कलर आ गया और इसमें हम डाल देंगे ग्रीन, तो इसको भी मिला लेंगे अच्छी तरह से। तो हमारा ये रेडी हो चुका है बैटर। अब हम सबसे पहले मफिन में डाल देंगे जो कप्स कप केक है, इसमें भी हम बनाएंगे। तो सबसे पहले हम डा-, हमने डाल दिया सादा वाला बैटर। इसके बाद हम डाल देंगे ग्रीन। ज़्यादा ज़्यादा भर के मत डालिएगा, मैंने वो गलती कर, कर दी है, क्योंकि मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाली थी ना, इसीलिए वो ऊपर तक आ गया है। तो आप ऐसा गलती ना करें, थोड़ा कम ही डालिएगा। अब इसे हम चढ़ा देंगे गैस पर। पहले से ही हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है और उसके ऊपर हमने ये कटोरी रखा है, क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा है तो बहुत बड़ा कढ़ाई में मैं इसे बेक कर रही हूँ। आप चाहे तो माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं। अब हम ये मार्बल केक बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सादा वाला बैटर डालेंगे, इसके बाद हम डाल देंगे ग्रीन वाला। इसी तरह हमें बैटर को डालना है, एक के बाद एक डालते जाएंगे तो वो अच्छा सा पैटर्न बनते जाएगा।
तो आज मैंने यहाँ पर किचन में जो हमारा जातीय झंडा है, तिरंगा, वो भी हम, हमने लगा कर सजा लिया है, क्योंकि बहुत खुशी की बात है तो हमने ये भी लगाया है अपने घर पर। तो इस तरह डालते हुए हमारा जो है ये बैटर पूरा हो चुका। अब थोड़ा सा बचा है, वो भी हम डाल देंगे। अब ये लास्ट जो बचा था वो मैं डाल रही हूँ। अब ये हो गया। अब हम लेंगे एक टूथपिक और पहले हम क्या करेंगे, बाहर से अंदर की तरफ लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया मेरा डिज़ाइन, तो मैंने फिर से वो सही कर दिया। अब हम चढ़ा देंगे इसे भी और हम कुक बेक करेंगे। आपका 40 मिनट भी हो सकता है या फिर एक घंटे से ज़्यादा भी हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो एक केक है बहुत ही सुंदर दिख रहा है, देखिए। तो ये हो चुका है, मैं आपको दिखा रही हूँ। टूथपिक जो हम जब हम डाल जब हमने डाला था तब ये बहुत ही साफ़ निकला और इसे हमने ढक कर रख दिया था ठंडा होने के लिए। अब हम डीमोल्ड कर लेंगे। तो पहले इस तरह से चाकू की सहायता से हम साइड को थोड़ा सा निकाल लेंगे। और यहाँ पर देखिए हमारा जो केक है बहुत ही स्पंजी बना हुआ है। अब हम इसे भी हम निकाल लेंगे, ठंडा हो चुका है। मैं इसे भी काट कर दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छा बना है केक। तो आप भी बनाइएगा इसी तरह, आपका भी बहुत अच्छा डिज़ाइन होगा। और इस तरह से हमने आज का ये वीडियो बनाया है। आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।